अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ थोड़ी सी ग्लैम लुक शेयर करने जा रहा हूँ। अच्छा, सबसे पहले आपने अपने क्लाइंट को लेंसेज लगा लेने। अगर आंखों से पानी आता है या फिर इरिटेशन होती है तो उससे आपका जो makeup है वो ख़राब ना हो, तो आंखें पूरी तरह लेंसेज के साथ एडजस्ट कर लें, तो इसलिए लेंसेज पहले लगाएंगे। उसके बाद ग्लैमरस फेस के इन दो कलर्स को मिक्स करके एक आईब्रो ब्रश के साथ इनके जो आईब्रोज़ में थोड़े से गैप है पहले मैं उनको फिल करूँगा। आईब्रोज़ को पूरी तरह से शेप हम एंड पे करेंगे, लेकिन हमें यहाँ पे अभी एक गाइडलाइन मिलेगी जिससे हमें पता चल जाएगा कि आईब्रोज़ को हमने यहाँ तक रखना है और makeup जो है हमने इस तरह त, इस हद तक ही रखना है, इससे ज़्यादा आगे नहीं जाना, ठीक है। तो इसको कर लेंगे। तो आपने जो इनमें गैप्स हैं सिर्फ उनको फिल करना है कुछ इस तरह से, लेकिन जो इनकी शेप है मैंने वो ख़राब नहीं की। और देख सकते हो आईब्रोज़ में बाल भी हैं, तो मैंने उस हिसाब से ही इनके आईब्रोज़ फिल किए हैं, ठीक है। तो अब अच्छे से आईब्रोज़ को फिल करने के बाद हम कर लेंगे इसको नीट। नीट करने के लिए हम कंसीलर यूज़ कर रहे हैं। मिस रोज़ का मैं कंसीलर यूज़ कर रहा हूँ, जो आपको शेड यूज़ सूट करती है वो यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ivory six I think use किया था, ठीक है। तो इनको अच्छे से हम नहीं इन शेड फेयर यूज़ किया था। तो इसके साथ ही हम आईब्रोज़ को शेप दे लेंगे, हमें गाइडलाइन मिल जाएगी कि आईब्रोज़ जो है हमने यहाँ तक ही रखने हैं, ठीक है। बाकी ज़्यादा जो नीट है हम एंड पे बिल्कुल बना लेंगे। फिर ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ब्लेंड करके हमने एक पाउडर के साथ इसको सेट कर लिया। उसके बाद हमने एक यहाँ पे स्कॉच टेप यूज़ किया। अपने ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ब्लेंड करने के साथ फ़ौरन आपने जो पाउडर है वो लगा लेना ताकि उसमें क्रीज ना पड़े। तो ग्लैमरस फेस का ये कलर लेके मैं इसको बिल्कुल एक ब्लेंडिंग ब्रश के साथ लेके बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से ब्लेंड करूँगा। आपने बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से ब्लेंड करना है। प्रोडक्ट आपने थोड़ा थोड़ा करके लेना है, ज़्यादा प्रोडक्ट ले लिया तो आपको ब्लेंड करने में बड़ी दिक्कत होगी। जैसे आपको दूसरी आंख में अभी वो अनब्लेंडेड नज़र आ रहा है, but it will take time. लेकिन सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से आप ब्लेंड करते रहोगे तो ईजिली बहुत प्यारा ब्लेंड हो जाएगा। तो इसको मैं पूरी तरह से ब्लेंड करूँगा, इसमें कोई भी हार्श लाइन नहीं रहनी चाहिए। तो उसके बाद ग्लैमरस फेस का ये एक येलो सा मस्टर्ड सा लाइट कलर है, इसको पिक करेंगे और उसको डस्ट ऑफ आपने लाजमी करना है, ठीक है। डस्ट ऑफ कर लेंगे तो इसके जो हार्श एजेस है ना उसको इसके साथ ब्लेंड करेंगे, एक बहुत प्यारा इल्यूजन बन के आएगा जो कि बड़ा प्रोफेशनल लुक लगेगी आपके makeup की। तो आपने बिल्कुल इस तरह से सॉफ्ट हाथों से इस कलर को ब्लेंड करना है, उसके एजेस को जो हमने पहले कलर ब्राउन सा अप्लाई किया था, रेड और ब्राउन फैमिली से है वो, ठीक है। इसको अच्छी तरह से इसके साथ ब्लेंड करने के साथ हम ब्लैक शेड लेंगे और बिल्कुल छोटे ब्रश के साथ एक लाइनर की तरह लगाते हुए इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे और उस लाइनर को थोड़ा सा मोटा करते जाएंगे, मतलब लाइनर की लुक ही लगेगी। आप चाहो तो इस तरह से भी लगा सकते हो, लेकिन आप वैसे लगा लो तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। तो ये हमने लगा लिया।
अब इसी को हम थोड़ा सा मतलब ये गोल्डन शेड लेंगे, यस गोल्डन शेड लेके मुझे इसकी पिगमेंटेशन हाथ के साथ अच्छी लगती है, आप चाहो तो ब्रश के साथ भी अप्लाई कर सकते हो। ब्रश को थोड़ा वेट कर लो तो पिगमेंटेशन आपको बहुत अच्छी मिलेगी। सेटिंग स्प्रे भी आप लगा सकते हो, लेकिन ये देख लेना इस तरह से ब्लैक कलर को लेके मैं अच्छे से ब्लेंड कर रहा हूँ ताकि ये बहुत दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे से ब्लेंड हो जाए। तो ब्लेंडिंग आपकी होनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इस तरह से मैं इसको ब्लेंड कर रहा हूँ, पूरी तरह से ब्लेंड कर लिया मैंने और इसको इनर कॉर्नर तक मैं ले आया हूँ इस लाइनर को, ठीक है। इसमें मैंने दूसरा लाइनर ही नहीं यूज़ किया, सिर्फ इसी को यूज़ किया था एज अ लाइनर। तो इस तरह से आपने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना। ब्लेंड करने के बाद हम यहाँ पे लैशेस को अप्लाई करेंगे। लैशेस के लिए मैंने मस्कारा पहले अप्लाई कर लिया था, आई थिंक वो मुझसे गलती से आ, कट हो गया, I really don't know वो मुझसे क्लिप कहाँ पे स्किप हुआ है, ठीक है। इस तरह से आप लोगों ने लैशेस लगा लेनी है, नीचे देखते हुए दरमियान में लगानी है पहले आपने। ये देखिए यहाँ पे सॉरी थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, यहाँ पे पहले आपने मैंने ये मस्कारा लगाया था, बाद में मैंने ये टेप उतारी है। You guys can see कि कितनी प्रिसाइज लुक आई है। क्लिप थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, आपने इस चीज़ को इग्नोर करना है। तो लैशेज़ लगाने से पहले आपने हमेशा मस्कारा लगाना है। उसके बाद यहाँ पे मैं आंखों में makeup फॉर एवर की ब्लैक पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ। बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड पेंसिल है, पाकिस्तान में मुझे मिल नहीं रही अगेन, बिल्कुल छोटी सी रह गई, लेकिन यकीन जानो ये जानू पेंसिल है, बहुत अच्छे से काम करती है। यहाँ पे मैं कोई भी वाइट शेड लेके इनर कॉर्नर को, शैम्पेन शेड लेके इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट कर रहा हूँ। तो इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट आपने ज़रूर करना है, इससे आपके makeup में बहुत प्यारी लुक आती है। उसके बाद आपने अगेन ब्लैक शेड लेनी है। उससे पहले आप लोगों ने ये इस तरह के दो कोई भी कलर लेने हैं, सूट में कौन सा भी कलर है, लाइनर के ऊपर आपने इसको सॉफ्ट हाथों से लगा लेना है ताकि ये एक बिल्कुल डिफरेंट से लुक लगे। देखो ये आंखों में कित गज़ब, किस तरह की गज़ब लग रही है, ठीक है। इस तरह से इसको अच्छी से आपने ब्लेंड कर लेना, कोई भी इसमें लाइन नहीं रहनी चाहिए, हार्श लाइन, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको लगाने के बाद हमारा makeup कंप्लीट नहीं होता, आंखों के नीचे भी अभी काम करना है तो वो भी कर लेते हैं। फ़िलहाल ये आप देख सकते हो, ओके। आंखों के नीचे हम लगाएंगे ब्लैक, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ब्लैक लगाएंगे और उसको हम ब्लेंड कर देंगे बहुत अच्छे से। किस कलर के साथ मैं आप लोगों को वो भी बता देता हूँ। जो पहले आपने कलर लगाया था उसके साथ आपने इसको ब्लेंड करना है, बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से, ज़्यादा आपने ज़ोर नहीं लगाना। ये देख सकते हो, पहला जो ब्राउन सा कलर है वो ले लिया, उसके साथ हमने ब्लेंड कर लिया। ब्लेंड इस तरह से करना है कि इनमें कोई हार्श लाइन ना रहे। और टेप मुझसे थोड़ी सी नीचे लग गई थी, लेकिन ओके फाइन। ये इस तरह के गोल्डन कलर के ग्लिटर्स लेके हम आंखों पे लगा रहे हैं और ये आपके makeup में चार चांद लगा देंगे। नेक्स्ट चीज़ जो है, आपने अपने ब्राउन बोन को हाईलाइट ज़रूर करना है। मैं यहाँ पे ग्लिटर्स के साथ ही ब्राउन बोन को हाईलाइट कर रहा हूँ। जब लाइट रिफ्लेक्ट होती है यहाँ पे eye makeup बहुत ही प्यारा लगता है, तो इसलिए आपने वाइट कलर के साथ या गोल्डन कलर के साथ ही ब्राउ बोन को हाईलाइट करना है। मैंने यहाँ पे ग्लिटर्स के साथ किया है and eyes are looking so so pretty. Camera justify नहीं कर रहा, लेकिन लाइव देखने में आंख बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही थी इनकी।
तो आई होप आपको ये लुक पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Look at the eye makeup.